Hello everyone, welcome to the channel. तो देखो, आज कुछ बात बोलने वाला हूँ जो इम्पोर्टेंट है, वो सभी सुनना, एक्सपर्ट लोग ध्यान से सुनना, ठीक है। तो आज का <clears throat> केस स्टडी होने वाला है GIGABYTE के ऊपर GA B250M D3H। इसका रिविजन देख सकते हो यहाँ पर 1.0। तो यहाँ पर बहुत सारा स्टिकर चिपका हुआ है। ये सर्विस कहीं पर गया था पर वहाँ से हुआ नहीं, तो यहाँ पर भेजा गया है। तो उन्होंने बोला, जिसने ये बोर्ड भेजा, ये <clears throat> उन्होंने कहा था कि भेजू क्या, बहुत लोगों ने देखा, कुछ कर नहीं पाया। तो मैं छोटा सा एक बात बोलूँगा, सब ध्यान से सुन लो और पहले देख लो। ये जो बोर्ड है इसका प्रॉब्लम क्या था, थोड़ा सा चल के अब जब ऑन कर रहे हो, ट्रिगर कर रहे हो, तो थोड़ा सा चल के एक या दो तीन बार कोड वेरिएशन होके ही RESTART हो रहा है बार बार, ठीक है। तो ऐसा कुछ प्रॉब्लम के साथ आया था। तो देखो, बोर्ड जब आया था, मैं क्लियर दिखा दूं, और जिस बंदे के पास ये बोर्ड गया था अगर वो ये वीडियो देखे तो अच्छा होगा मेरे ख्याल से, अगर कभी भी देख ले तो। तो सबके लिए मैं एक बात बोल रहा हूँ, यहाँ पर देखो, यहाँ पर तीन प्रोटेक्शन होता है जो 110 से शुरू होता है, ऐसे टाइप के प्रोटेक्शन। ये दो जो होता है ये डायोड होता है, और वो बीच ऊपर में जो होता है ये मॉसफेट होता है। तो ये तीन एक भी नहीं था, और यहाँ पर दो, ये भी उन्होंने उखाड़ दिया था, और यहाँ पर बिल्कुल खाली था। पर मेरे पास एक 110 था स्क्रैप, मैंने ढूंढ के लगाया। लगाने के बाद भी ये जो प्रॉब्लम है RESTART का सॉल्व नहीं हुआ, कंटिन्यूअसली ऐसा RESTART हो रहा है। तब जाके मैंने एक बार इसका बायस किया, सेम इशू, कोई भी रिस्पॉन्स नहीं, प्रॉब्लम एज इट इज है। तो यहाँ पर भी कुछ सारा प्रोटेक्शन होता है, तो ये भी रिमूव किया था उन्होंने, यहाँ पर भी खाली था, ये वाला भी खाली था, ठीक है। तो मैं एक चीज़ सबसे बोलूँगा, अगर आपके पास कभी भी कुछ भी बोर्ड आ जाए, आपसे अगर हो नहीं पा रहा है, तो जहाँ से भी आपने जिस कंपोनेंट को रिमूव किया था, तो कोशिश करें कि वो दोबारा असाइन कर दे, वहाँ पर फिक्स करके बोर्ड को रिटर्न करे। तो लैपटॉप में कभी कभार ऐसा होता है, ठीक है हो नहीं रहा, एक दो घंटा टाइम वेस्ट कर दिया हमने, चलो दो एक आईसी रख लेते हैं, काम का आएगा, ये बोर्ड होने वाला नहीं है, वो अलग है। अगर किसी के पास जाए, उसका स्कीमेटिक है, स्कीमेटिक में आईसी का पार्ट नंबर सब कुछ मिलता है, पर डेस्कटॉप मदरबोर्ड में ऐसा नहीं होता है, जब भी कुछ कंपोनेंट निकालो, अगर रिटर्न ही करना है तो उसे लगा दो, क्योंकि ये छोटा मोटा जो मॉसफेट ट्रांजिस्टर है, ये आपका कोई काम का नहीं है, ये दो तीन रुपया इसका प्राइस है। ये अगर आपको साइड नहीं पता है तो मुझे कांटेक्ट करो, मैं बोल दूंगा, आप ऑर्डर कर लो, इसका प्राइस ज़्यादा नहीं है, पर ऐसे रिमूव करके फेंक मत दो। तो अभी एक देखो <clears throat> प्रॉब्लम कहाँ पर था, इसका जो पी डब्ल्यू एम आई सी का वी ऑन है वो जनरेट नहीं हो रहा था, इसलिए बार बार बोर्ड RESTART हो रहा था। तो बायस का भी इशू नहीं था। और आपके पास अगर सेम ऐसा GIGABYTE का 250 सीरीज का कोई मदरबोर्ड आए और RESTART हो रहा है तो ये वीडियो जो भी देखेगा नेक्स्ट टाइम प्रॉब्लम और फेसिंग नहीं होगा, वो एक चांस में ही प्रॉब्लम को सॉल्व आउट कर लेगा। तो ध्यान से देखो, अभी ये सॉल्व हो चुका है। अभी एक प्रोटेक्शन था जो आपको रिमूव करना है, वहाँ पर एक लगाना है, तो मैंने वो चेंज किया तो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है। तो अभी देखते हैं फिर से प्रॉब्लम आता है कि नहीं। अगर आता है तो भी दिखाऊंगा कौन सा कंपोनेंट है वो RESTART के वजह कौन है, और अगर नहीं आता है तो भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो अभी एक बार चला के देख लेता हूँ नॉर्मली मैं, सॉरी मैंने सीपीयू पावर नहीं डाला है, तो अभी डाला है। तो अभी देखो ये अभी और RESTART नहीं हो रहा है, पर ये जो कोडिंग देख रहे हो, फिर से ऑफ कर रहा हूँ, फिर से चला रहा हूँ, ये तीन बार कोड वेरिएशन हो, ऐसा ऐसा होके फिर RESTART, फिर से ऐसा हो रहा है। तीन बार कोड वेरिएशन होने के बाद फिर से ऐसा RESTART हो रहा है बार बार। तो इसका जो वी ऑन है जनरेट नहीं हो पा रहा था। अभी देखते हैं इसका कंडीशन क्या है। तो वीडियो बनाने का मकसद बस वही था कि जब भी कोई बोर्ड आपके पास आए, आप जितने भी छेड़खानी करो, कोई भी कंपोनेंट रिमूव करो, बस अगर रिटर्न करना है बोर्ड तो उसे प्लीज़ लगा के फिर रिटर्न करो, ठीक है। तो ऐसा क्या है, जब किसी के पास दूसरे, जब नेक्स्ट टाइम किसी के पास जाएगा तो उसे बहुत प्रॉब्लम हो जाता है। मुझे भी ये बोर्ड ढूंढ ढूंढ के कंपोनेंट लगाने में बहुत टाइम लग गया, पर अभी ठीक ठाक चल रहा है। पर अभी मैं दिखा देता हूँ वो कौन सा कंपोनेंट है। अगर आप RESTART फेसिंग कर रहे हो इस बोर्ड के ऊपर, तो पहले तो आपको बायोस को एक बार रिप्रोग्राम कर लेना है। अगर नहीं हो रहा है तो फिर सीधा आप आ जाओ, सीधा आप आ जाओ, मैं दिखा दूँ। ये देखो बोर्ड को अगर ऐसे पकड़ोगे तो सीधा मैं थोड़ा सा इधर ले लेता हूँ स्टैंड को, तो ये वाला जो कंपोनेंट है देख सकते हो, ये वाला, ठीक है। इसका नंबर अभी क्या है मैं बता रहा हूँ, एक सेकंड साथ में रहो। ये एक मॉसफेट है, ठीक है। ये कभी कभार प्रोटेक्शन के लिए होता है, जो अगर यहाँ से वोल्टेज यहाँ पे आ जाता है तो ये और एक्टिव नहीं होगा ये पी डब्ल्यू आई सी, इसीलिए बार बार RESTART होगा। तो मैं देख लूँ थोड़ा सा इसका मॉडल नंबर, ये मैंने अभी हीटअप किया है तो शायद मैं भी मैं बता नहीं पाऊँगा, अगर दिखे तो बता रहा हूँ, ठीक है। एक सेकंड साथ रह जाऊँ, दिख नहीं रहा है।
एक सेकेंड मैं बता क्लियर कर रहा हूँ, एक सेकेंड थोड़ा सा लिक्विड डाल के देखता हूँ कि दिखता है कि नहीं। ये सेवन ज़ीरो टू है, ठीक है? तो ये एक प्रोटेक्शन है। अगर इस बोर्ड में RESTART फेसिंग हो रहा है तो फ़र्स्ट स्टेप आपको बायस करना है। अगर फिर भी सॉल्व आउट नहीं होता है तो ये ध्यान से देख लो कौन सा है। ये जो सीपीयू फ़ैन है, इसके लेफ़्ट साइड में जो होगा, यही वाला कंपोनेंट आपको रिमूव करना है बस, ठीक है? ये अगर आप रिमूव करोगे या फिर रिप्लेस करना है तो आपका जो बोर्ड का RESTART PROBLEM है वो 200 परसेंट सॉल्व हो जाएगा। अगर नहीं हुआ तो ऐसा प्रॉब्लम आए तो पहले अप्लाई करो, फिर कमेंट करो, ठीक है? और एक वजह से RESTART PROBLEM आपका बोर्ड में आ सकता है, वो है ये भाई साहब के वजह से। ये जो पीसीआई एक्सप्रेस है, इसके नीचे जो आयो है, ये आयो के वजह से ये मेन आयो है इसका और ये है इसका बैकअप आयो। ये आयो कभी कभार इस इस सीरीज़ के बोर्ड में फॉल्टी हो जाता है, तब भी RESTART PROBLEM आएगा। तो ये आयो अगर आप चेंज करोगे तो बहुत ही परेशानी होगा। पहले तो ये स्लॉट को आपको रिमूव करना है नीचे से, फिर जाके आप आयो को रिप्लेस कर पाओगे। तो सीधी तरह से देख लो, बोर्ड को अगर ऐसे पकड़ो तो ये वाला जो प्रोटेक्शन है ध्यान से देख लो, नोट डाउन कर लो, क्योंकि नेक्स्ट टाइम काम आ जाएगा। ये प्रोटेक्शन अगर आप रिमूव कर दोगे तो आपका जो बोर्ड का RESTART वाला प्रॉब्लम है, ये B two five zero M D three H revision one, ये सॉल्व हो जाएगा डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट। तो अभी सारा प्रोटेक्शन मैंने लगाने के बाद जब ये वाला एक प्रोटेक्शन उन्होंने नहीं निकाला था जिनके पास गया था, ये भी निकाल दिया था, ये भी निकाल दिया था, मैंने सब ढूंढ ढूंढ के लगाया और ये जैसा कि वैसा ही था। तो मैंने जब भी इसे रिमूव किया उसके बाद बोर्ड में कोडिंग आना चालू हो गया। पर दूसरी बार जब मैंने इसे लगाया तब ये जो शॉर्ट था, ये जो प्रोटेक्शन ओपन हुआ था फिर से सही हो गया और वही वाला मॉसफेट मैंने लगाया, फिर से बोर्ड चल रहा है। तो अभी मैं इसे क्या करूँगा, रिमूव ही कर दूँगा, क्योंकि अगर मैं ऐसे डिलीवरी कर दूँगा तो दो दिन बाद फिर से प्रॉब्लम आएगा, क्योंकि इसमें प्रॉब्लम आ चुका है, ये कंपोनेंट फॉल्टी हो चुका है ऑलरेडी। तो एसएमडी को मैं हिट कर देता हूँ और ये जो कंपोनेंट है इसे मैं परमानेंटली अभी रिमूव कर देता हूँ। मेरे पास है नया बहुत, मैं चाहूँ तो यहाँ पर नया लगा भी सकता हूँ, पर अभी मैं रिमूव कर रहा हूँ। मैं ढूंढ के डिलीवरी करने से करने से पहले लगा दूँगा, ठीक है। आज तो ये डिलीवरी नहीं हो पाएगा। तो देखो जब भी बोर्ड आए, मेरा बस यही कहना था, कोई भी कंपोनेंट अगर आप निकल रहे हो चेक करने के लिए, कोई भी प्रोटेक्शन हो या रजिस्टर कैपेसिटर जो भी हो, आप उसे फिर से फिक्स करके रिटर्न करें अगर आपसे बोर्ड रेडी नहीं हुआ तो। तो देखो ये मैंने यहाँ पर रखता हूँ, मैं रिमूव कर दिया। ये जो बोर्ड कौन सा वाला रिमूव किया फिर से एक बार देख लो, तो नेक्स्ट टाइम और ये प्रॉब्लम नहीं आएगा। और ये प्रोटेक्शन आप नहीं लगाओगे तो भी चलेगा। और आपके पास अगर है, ये तीन चार रुपया प्राइस है इसका, लॉट में आता है। एक दो सौ पीस अगर ऑर्डर करोगे तो दो तीन रुपया करके आपको प्राइस इसका लगेगा लगभग। आप इसे बहुत सारा वेबसाइट है मंगवा सकते हो। अगर किसी को चाहिए तो मैं लिंक दे दूंगा, मुझे कांटेक्ट कर लेना। तो अभी जो है इसका प्रॉब्लम सॉल्व आउट हो जाएगा। कहाँ गया मेरा डिबग कट, कहाँ रखा था? और डिबग कट तो लगा हुआ है। तो डिस्प्ले भी आया कि नहीं एक बार कीबोर्ड पे भी देख लेते हैं, और यहाँ पर एक बाजार भी लगा के देख लेते हैं कि सच में इसका डिस्प्ले आया है कि नहीं। और फैन को भी लगा देते हैं। मेरा बैटरी डाउन हो चुका है फ़ोन का, ज़्यादा टाइम में नहीं हो पाएगा। चलो देखते हैं, जल्दी में करते हैं। चलो ऑन कर दिया, बस बीप दिया, डिस्प्ले आ चुका है। तो अभी देखो कीबोर्ड पे भी आ चुका है इसका डिस्प्ले। तो मॉनिटर पे दिखाने के लिए मुझे स्टैंड उठाना पड़ेगा, देखने की ज़रूरत भी नहीं है, आ चुका है। तो वीडियो अच्छा लगे तो डू सब्सक्राइब द चैनल. मिलते हैं किसी अगले वीडियो पे, तब तक के लिए लव यू ऑल, जय हिंद।